नमस्कार दोस्तो दोस्तो आजम बात करने वाले हैं नीला केला काने के फाइदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो केला एक ऐसा फल है जिसका सेवन कच्चे और पके हुए दोनों रूपों में किया जा सकता है कच्चा केला हारे रंका जबकी पक जाने पर इसका छिलका पीले रंका हो जाता है कई पोसक ततो से युक्त होने के कारण केले का सेवन कई स्वास्ते समस्याओं से निजात दिला सकता है आपने अब तक हारे और पीले केले के कई स्वास्ते लाप सुने होंगे परंतु आपको जानकर हैरानी होगी की नीले रंग का केला भी होता है जी हाँ इस केले को बलो जावा बनाने के नाम से भी जाना जाता है इस केले का स्वाद कुछ-कुछ वनीला आइसक्रीम की तरह होता है दोस्तो आईए जानते हैं नीला केला खाने के फायदू के बारे में नमबर एक तनाव से राहत के लिए दोस्तो एक सोध में पाया गया है कि केले का सिवन आपको तनाव से मुख्ती दिला सकता है यही गुन नीले केले में भी पाये जाते हैं प्रोटीन युक्तिन नीला केला आपके सरीर को रिलेक्स करके चिंता मुक्त महसूस करवाता है। इसके अलावा इसमें पाया जाने वाला विटामिन B6 आपके सरीर में रखती सरकरा को नियंत्रित करने में सायक होता है। इसी कारण से डिप्रेशन के मरीजों को केले का सेवन फायदे मंद हो सकता है दोस्तो नीले केले का सेवन आपको उर्जावान बनाई रखने में मदद कर सकता है साती नियमित रूप से इसके सेवन से आपकी सेहत को भी कई फायदे पहुंचते है नमबर तीन कबज से चुटकरा दिलाने में दोस्तो जिन लोगों को कबज की सिकात है उनके लिए भी नीले केले का सेवन लाबकारी हो सकता है इसके लिए आप पति दिन रात को सोने से पहले इस अब गोल की भूसी या दूद के साथ इस केले का सेवन कर सकते है इससे आपको जल्दी कबज और गैस की समस्थ से आरा मिल जाएगा नमबर चार वजन गटाने में सायक दोस्तो जो लोग वजन गटाने की कोसिस कर रहे हैं उनके लिए भी नीले केला कारगर साबित हो सकता है आपको बता दे की नीले केले की एक सर्विंग में लगबग 105 केलोरी होती है जिससे अगर आपको कभी मिटा खाने की तिरू इच्छा हो तो आप मिठाईयों आइसक्रीम अत्वा चोकलेट की जगे इसका सीवन कर सकते हैं इससे न केवल आपका केलोरी इंटे कम होगा बच पाते हैं नमबर पांच आइरन की कमी को पूरा करें दोस्तो एनेमिया यानि सरीर में खून की कमी होने पर भी नीले केले के फाइदे देखे जा सकते हैं इसलिए जो लोग एनेमिया के सिकार हैं उन्हें तो इस नीले केले या बलू जावा केले का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि इसके सेवन से आपके सरीर में धीरे धीरे आरन की कमी की पूर्ती होने लगती है अव जिससे एनेमिया की समस्व में रहत मिलती है